दुबई आज कौन नहीं घूरना चाहता है? दुबई UAE की रईसी के बारे में भला आज कौन नहीं जानता है? दुबई के लोग आखिर अमीर कैसे बना, ये एक राज ही है। लेकिन मैं आज दुबई UAE के रईसी और अमीरी के बारे में जानकारी दूंगा कि आखिर दुबई के लोग अमीर कैसे बने, आज इससे पर्दा उठाएंगे। आज मैं आपको दुबई UAE के सीक्रेट के बारे बताऊंगा कि आखिर दुबई इतना अमीर कैसे बना, आखिर Dubai sheikh कौन है, वो अपने देश में शासन कैसे करते, दुबई का संविधान कैसा है, क्या दुबई का कानून सख्त है, कानून व्यवस्था आखिर कैसी है, आखिर दुबई दुबई के पास इतना पैसा कहाँ से आया, दुबई खुद का इतना बड़ा सोने का मार्केट किस प्रकार खड़ा किया, क्या वहाँ रॉकी भाई ने तो गोल्ड सप्लाई नहीं किया, दुबई में इतना अपॉर्चुनिटी आखिर कहाँ से आया। तो आज इसी सब मुद्दे के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो आज दुबई की एक एक चीज़ के बारे विस्तार से जानेंगे। दुबई के अमीर बनने के पीछे की कहानी। 30 से 35 साल पहले अगर दुबई की स्थिति देखी जाए तो वहाँ कुछ भी आज जैसा वहाँ नहीं था। दुबई में सिर्फ हर जगह रेत ही रेत था, ना वहाँ रेत पर मकान और न ही बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाना संभव था। लेकिन फिर वहाँ के लोगों ने उसी रेत पर इतनी इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाई कि आज पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा ऊंची ऊंची बिल्डिंगें दुबई में ही है और साथ में ही इतने महंगे महंगे रूम जिसको सुनकर ही लोग सिर्फ बाहर से ही देखकर मन को दिलासा दे देता है। और तो और अगर आप उसमें घूमने के लिए भी जाते हैं तो उसके लिए आपको पैसे लगते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं। दुबई के पास किसी भी तरह का पानी का कोई सोर्स तक नहीं था, ना ही कोई साधन, तो आखिर दुबई इतना अमीर कैसे बना? एक बड़ा सवाल है।
This is uh, 1080p, 60 frames per second with a Rocksteady enabled.
ना दुबई के पास अपना खाना है, ना दुबई के पास अपना पानी, ना किसी तरह का मिनरल था, ना उसका अपना खुद का सोना था। लेकिन आज उसके पास दुनिया का सबसे बड़ा सोने का मार्केट है।
Currently, we are in Sheikh Zayed in Dubai, the famous business district here.
तो आखिर दुबई के पास ये सब आया कहाँ से? आखिर इतना बड़ा बदलाव कैसे आया? आखिर इसके पीछे किसका हाथ है?
This is during the lockdown.
इसके पीछे संयुक्त अरब अमीरात के शासक Dubai sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum का हाथ है। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम बड़ी दूर के सोचते हैं, यानी आगे की सोचते हैं और फिर उसे पूरा करने के लिए अपनी पूरी ताकत उसमें झोंक देते हैं और उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं। दुबई UAE के शासक उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम का जन्म 15 जुलाई सन उन्नीस सौ उनचास को हुआ। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम एक ऐसा विजनरी लीडर, दूरदर्शी नेता है, इनके मुकाबले कोई दूसरा नेता किसी देश में है ही नहीं जो इनके जैसा सोचे और उसे पूरा भी करे। यह एक विजनरी लीडर, दूरदर्शी नेता है। कुछ लोगों को लगता है कि दुबई तेल बेच के अमीर बना है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दुबई को तेल से मात्र एक प्रतिशत की रेवेन्यू ही जेनरेट होती है। तो फिर दुबई के पास इतना पैसा आया कहाँ से? शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मकतूम ने दुबई को पहले तो टैक्स फ्री बनाया, जिस वजह से यहाँ बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग आकर खुद इन्वेस्ट करते हैं, व्यापार करते हैं। इन्होंने ऐसा आइलैंड बनाया जिसके अंदर बहुत सारे घर बनाया जा सके और उसको बेचकर अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट की, जिसको वो धीरे धीरे बढ़ाती गई और आज इस मुकाम पर है।